जिन लड़कों से मोटर साइकल भी डबल स्टेंड पे नहीं खड़ी होती है वो भी अपनी गल्फ्रेंड से कहते हैं जानू तु बोल तो दुनिया हिला कर रख दूँगा। डरपोख होते हैं वो लोग जो ऑनलाइन आने से डरते हैं साला जिगर चाहिए टाइम बरबाद करने के लिए इमेल चाहे जितनी भी तरक्की कर ले खबर फैलाने में फिमेल आज भी सबसे आगे हैं। सर्मा जी तेरी बीबी कल क्यों जोर जोर से चिला रही थी उसकी आवाज मेरे घर तक आ रही थी वर्मा जी अरे यार ऐसी कोई खास बात नहीं थी उसकी फोटो फेसबुक पे अपलोड करने की जगह और हद तो तब हो गई जब एक लड़के ने कहा 1960 का कबार किसने डाला ह पहली सीटी में इस्तरी का ध्यान अकर्शित करना दूसरी सीटी में इस्तरी को ध्यान देने में मजबूर करना और तीसरी सीटी में उसको अपने पास बुला लेने का सामर्थ सिर्फ और सिर्फ प्रेसर कूकर के पास होता है पती अपने मेरे सर्टिफिकेट को एक घंटे से देख रहा था बीबी तुम एक घंटे से क्या देख रहे हो पती समापती तिथी ढूंड रहा था सालों ने लिखी ये ने सिटी बस में मैं आराम से बैठा हुआ था तबी एक खुबसूरत सी लड़की आई और बोली आप यहां से उठिये ये महिला सिट है मैं यह कहते हुए उठ गया कि आप महिला हैं मैं तो आपको लड़की समझ रहा था कसम से पूरा रास्ता सिट खाली रही पर लड़की बैठी नहीं पत्नी ने उंगली के इसारे से पती को बुलाया पती बोल क्या काम है पत्नी कुछ नहीं बस अपनी उंगली की ताकत चेक कर रही थी ऐसे ही मज़ेदार जोक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले हसते रहे हसाते रहे मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक केर और बाबाई